देवताओं की चार शक्तिशाली वस्तुएं जिन्हें खुद देवताओं ने धरती पर छुपा दिया। तो आखिर कौन सी थी देवताओं की वह सबसे शक्तिशाली वस्तुएं? प्राचीन काल में बहुत सारी वस्तुएं ऐसी मौजूद थी जिनके बल पर देवता या उनके अंश अवतार असीम शक्तियों को प्राप्त करते थे। उन वस्तुओं के बगैर व्यक्ति खुद को असहाय मानता था। कहते हैं वही वस्तुएं आज भी धरती पर किसी विशेष गुप्त पर छुपाई गई हैं। इस वीडियो को ध्यान से देखें और समझने की कोशिश करें। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें और वीडियो बनाने में हमारा हौसला बढ़ाएं ताकि हम ऐसे ही इतिहास की नई नई रहस्यमय जानकारियां आप तक पहुंचा सकें। तो चलिए जानते हैं पौराणिक काल के देवताओं की शक्तिशाली वस्तुओं के बारे में। अक्षय पात्र। चमत्कारी अक्षय पात्र पौराणिक काल के ऋषि मुनियों के पास हुआ करता था। अक्षय पात्र का मतलब है जो कभी खाली ना हो और जिसका कभी नाश ना हो। अक्षय पात्र एक ऐसा पात्र है जिसमें कभी अन्न जल खाली नहीं होता था। वहीं mahabharat में अक्षय पात्र से संबंधित एक कथा भी मौजूद है। जब पांचों पांडव द्रौपदी के साथ वन में रहने चले गए थे तब उनकी मुलाकात कई साधु संतों से हुई थी। वह कुटिया बनाकर वन में रहते थे और वहां दिव्य साधु संत मुनि उनसे मिलने के लिए आते रहते थे। एक दिन उनकी कुटिया में स्वयं ऋषि दुर्वासा पहुंचे और वह भी अपने बहुत सारे शिष्यों के साथ। पांचों पांडवों के साथ द्रौपदी के मन में यह एक प्रश्न था कि मैं इन सैकड़ों लोगों को भोजन कैसे कराऊंगी। कहते हैं तब उन्हें पुरोहित धूम ने सूर्य देव के आठ नाम के साथ उनकी प्रार्थना करने के लिए कहा। युधिष्ठिर के साथ सभी मिलकर इन नाम का बड़ी श्रद्धा से जाप किया। उसके बाद अंत में भगवान सूर्यदेव ने उनसे प्रसन्न होकर उनके पास प्रकट होकर उनसे पूछा, इस पूजा अर्चना का तुम्हारा आशय क्या है? युधिष्ठिर ने बताया कि उनकी कुटिया में स्वयं ऋषि दुर्वासा अपने कई शिष्यों के साथ पधारे हैं और हम उन्हें भोजन कराने में असमर्थ हैं, इसीलिए मैं आपसे अन्न की अपेक्षा रखता हूँ ताकि ऋषि दुर्वासा और उनके सभी शिष्यों को भोजन करा सकूं और उनके श्राप से बच सकूं। कहते हैं कि तब सूर्यदेव ने उन्हें अक्षय पात्र दिया और युधिष्ठिर से कहा कि तुम्हारी कामना पूर्ण हो, यह अक्षय पात्र मैं तुम्हें देता हूँ और बारह वर्ष तक तुम्हारे पास अन्न फल आदि सामग्री की कोई कमी नहीं रहेगी। और तांबे का अक्षय पात्र लेकर युधिष्ठिर बहुत प्रसन्न हुए और अंत में ऋषि दुर्वासा और साथ में उनके सभी शिष्यों को भोजन कराया। और वहीं जनसूत्रों के अनुसार इस तरह का अक्षय पात्र हिमालय में आज भी मौजूद है। यह अक्षय पात्र सूर्य देव की आराधना से ही प्राप्त होता है।
लेकिन महाभारत काल में द्रौपदी के द्वारा इस्तेमाल किया गया वह अक्षय पात्र हिमालय की किसी पहाड़ी में आज भी दफन है। कर्ण के कुंडल और कवच। जैसा कि हम सब जानते हैं, कर्ण को उनके जन्म के साथ ही उनके कुंडल और कवच प्राप्त हुए थे। दरअसल वे स्वयं भगवान सूर्य देव के अंश माने जाते हैं। कर्ण के कुंडल और कवच अमृत रतन से निर्मित थे। कुंडल उन्हें स्फूर्ति और ताकत प्रदान करते थे, वहीं कवच उनकी हर एक अस्त्र शस्त्र से सुरक्षा करता था। कहते हैं कि महाभारत युद्ध से पहले ही उनके कुंडल और कवच इंद्रदेव ने उनसे छल से छीन लिए थे, जिसकी वजह से ही युद्ध के अंतिम समय में कर्ण का वध संभव हो पाया था। लेकिन कहते हैं कि जब कर्ण का कुंडल और कवच इंद्रदेव स्वर्ग ले जा रहे थे, तब देवताओं द्वारा उन्हें रोक दिया गया, क्योंकि छल से प्राप्त वस्तु स्वर्ग लोक में नहीं लेकर जा सकते हैं। इसीलिए इंद्रदेव ने कर्ण के कुंडल और कवच धरती पर ही कहीं छुपा दिए थे। बहुत से लोगों का कहना है कि ओम नामक पर्वत पर ही कर्ण के कुंडल कवच कहीं छुपाए गए हैं। अर्जुन का गांडीव धनुष और तरकस। कहते हैं कि ऋषि दधीचि ने जगत कल्याण के लिए अपने हड्डियों का दान किया था और उनसे तीन दिव्य धनुष का निर्माण हुआ था, गांडीव, पिनाक और सारंग। पिनाक धनुष स्वयं भगवान शिव का था, वहीं सारंग धनुष भगवान विष्णु का था और उसका भगवान श्री Krishna ने भी प्रयोग किया था। लेकिन सबसे हैरान कर देने वाला जो है वह है गांडीव धनुष और तरकस। कहते हैं कि गांडीव धनुष अलौकिक है। यह धनुष वरुण देव के पास था और वरुण देव ने इसे अग्निदेव को दिया था और अग्निदेव से यह धनुष अर्जुन को प्राप्त हुआ था। यह धनुष देवों, दानवों और गंधर्वों से वर्षों से पूजा में था। कहते हैं कि उसे किसी भी दिव्य अस्त्र से नष्ट नहीं किया जा सकता था। जो भी उसे एक बार धारण करता था उसमें शक्ति का संचार होने लगता था। वहीं अक्षय तरकस जो अर्जुन के पास मौजूद था, कहते हैं कि अर्जुन के अक्षय तरकस के बाण कभी भी समाप्त नहीं होते थे और इसकी वजह से ही अर्जुन महाधनुर्धरी भी बने थे। वहीं स्वर्ग जाते समय सभी पांडवों ने धीरे धीरे करके अपने सभी अस्त्र त्यागे थे। वहीं अग्निदेव के कहने पर अर्जुन ने एक तालाब में अपना धनुष और तरकस डाल दिया था। ऐसा कहा जाता है कि उसके बाद स्वयं अग्निदेव ने उस गांडीव धनुष और तरकस को कहीं धरती पर छुपा दिया था। स्रोतों का मानना है कि उत्तराखंड में ही कहीं पर गांडीव धनुष और अक्षय तरकस छुपे हुए हैं, जो हिमालय पर्वत में छुपाई गई है।
और आज भी वहीं कहीं छुपी हुई है। अब बात करते हैं एक ऐसी दिव्य वस्तु की, यह कोई और नहीं बल्कि संजीवनी जड़ी बूटी है, जिसे खाने से बड़ी से बड़ी बीमारी आसानी से ठीक हो जाती थी। जो व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त होने वाला था वह भी इन्हें खाकर एकदम बिल्कुल फिट हो जाता था। रामायण काल में भी इसका जिक्र है, जब मेघनाथ द्वारा लक्ष्मण को शक्ति लगती है तब संजीवनी बूटी ही उन्हें दी जाती है, जिससे लक्ष्मण जी एकदम स्वस्थ हो जाते हैं। पौराणिक ग्रंथों की माने तो संजीवनी बूटी को खाकर एक अलग ही ऊर्जा प्राप्त होती है। कई साधु संतों का यह दावा है कि इसको खाकर भूत भविष्य का ज्ञान हो जाता है। वहीं आयुर्वेद और अर्थवेद में इसका उल्लेख है कि इस औषधि का सेवन करके व्यक्ति 500 सालों तक निरोगी रह सकता है। माना जाता है कि जड़ी बूटियों के दम पर जहां सभी दुख दर्द दूर किए जा सकते हैं, वहीं धनवान भी बना जा सकता है। जनश्रुति और साथ ही साथ इंटरनेट जगहों पर आपको यह पढ़ने को मिल जाएगा कि संजीवनी बूटी हिमालय के किसी पर्वत पर आज भी मौजूद है, लेकिन फर्क इतना है कि लोगों को आज तक उसका रंग रूप पता नहीं चल सका है, वरना आज यह दवाई बनाने वाली कंपनियां उस संजीवनी बूटी को भी नहीं छोड़ती। तो यही थी वह चार दिव्य वस्तुएं जिन्हें देवताओं ने धरती पर छुपाया है।